नमस्कार, मैं हूं नीलकमल और मेरी रसोई में आप सभी का स्वागत है। और आज मैं जो रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ उसे सुनकर आप चौंक जाएंगे, क्योंकि घर की गृहिणी की जो जादूगरी है वो जुगाड़ पर। आज जो आपके लिए रेसिपी लेकर आई हूँ वह है हरे धनिए के डंठल की चटनी, जिनको हम वेस्ट समझकर फेंक देते हैं। बहुत ही फायदेमंद है। आज मैं आपके लिए दो तरह की चटनी लेकर आई हूँ इस डंठल की। तो इसके लिए हम देख लेते हैं क्या इंग्रेडिएंट्स लगेगा। और अगर मैं आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर जरूर करिए, ताकि मैं और ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपी आपके लिए लाती रहूं। सबसे पहले हम हरे धनिए के डंठल, बारीक पतले पतले जो डंठल है उसको मैंने ले लिया है, उसे मैं कट करके इसमें डाल दूंगी। कुछ पत्ती हरे धनिए की भी मिक्स कर दूंगी। ना है इसको भी मैं इसमें थोड़ा सा डाल दूंगी ताकि पुदीने का भी फ्लेवर आ जाए। अगर आपके पास पुदीने की पत्तियां हैं तो वो डाल सकते हैं, फ्रेश लीव्स डाल सकते हैं। तीन हरी मिर्च जो मैंने ऐसी कट करके रखी है वो जाएगी। फिर मैं इसमें डालूंगी अदरक। फिर मैंने दस से बारह लहसुन की कुलियां छील करके रखी है वो इसमें जाएगी। साथ ही में जाएगा जीरा, जिसे क्यूमिन सीड भी कहते हैं। और इसके बाद मैं इसमें डालूंगी pink salt. Pink salt means जिसे काला नमक भी कहा जाता है। सादा नमक स्वाद अनुसार पीस लूंगी। हम इसमें चाहे तो थोड़ा सा लाल मिर्च भी। अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। थोड़े से मूंगफली के दाने भी ऐड करूंगी। ये जो थोड़े से कुछ मूंगफली के दाने हैं ये मैंने ऐड किए हैं। मोटा मोटा रखा है ताकि इसका जो टेस्ट है, जैसे हमने हाथ से सिलबट्टे पे पीसते हैं वैसा टेस्ट आए, इसलिए मैंने इसे बहुत बारीक नहीं किया है। अगर आप चाहे तो इसे और बारीक भी कर सकते हैं। दूसरी चटनी की ट्राई करेंगे। उसके लिए मैं मैंने ये डंठल है ये डाल दिए हैं। डंठल के बाद मैं थोड़ा सा हरा धनिया डालूंगी। उसके बाद इसमें जाएगा तो तीन हरी मिर्च छोटी छोटी जो मैंने कट करके रखी वो जाएगी। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी, मैंने इसमें कच्ची केरी कर रखी है, कच्ची केरी कट करके रखी, ये मैं इसमें डालूंगी। इसमें थोड़ा सा अदरक, उसके बाद मैं इसमें डालूंगी काला नमक, इसे पिंक नमक भी कहते हैं, पिंक सॉल्ट। उसके बाद इसमें जाएगा थोड़ा सा जीरा। फिर इसमें मैं खट्टा मीठा टेस्ट बनाने के लिए इसमें डालूंगी मैं थोड़ा सा गुड़। गुड़ है, इस गुड़ को मैं इसमें डाल दूंगी। अब इसमें मैं डालूंगी स्वाद अनुसार नमक। भी कर सकते हैं। अब हम इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। पानी डालूंगी। अब इसको मैं निकाल लेती हूँ। ये मेरी फेवरेट चटनी है, अच्छा है। और मैंने इसे थोड़ा सा दरदरा पीसा है ताकि ये जैसे हम सिलबट्टे पे पीसते हैं वैसा इसका फ्लेवर आए, इसलिए मैंने इसे बहुत बारीक नहीं किया है। जो दोनों चटनियां हैं ये बनकर तैयार है। ये वाली जो चटनी है ये लहसुन से बनी हुई है और ये वाली जो चटनी है ये हमारी खट्टी मीठी चटनी है। ये हरे धनिए की डंठल की चटनी है जो कि बहुत ही पौष्टिक और बहुत ही स्वादिष्ट है। तो आप इसे जरूर घर पर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको कौन सी वाली चटनी अच्छी लगी। ठीक है, और मेरे चैनल को लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें।